इस समय बैकग्राउंड में देख सकते होंगे, यहाँ पे मिथिला स्टूडेंट यूनियन के सभी सेनानी हैं। वैसे तो ये मिथिलावादी में अब तब्दील हो गया है। हमारे बीच अविनाश जी, जो बेनीपुर में काफ़ी चर्चा का विषय भी बने रहते हैं अपने आप में, और इर्द गिर्द की बात अगर ना करें तो बेनीपुर में इन्होंने जिस प्रकार से काम किया है, दो दो जिला परिषद इनके खाते में हैं। हम जानने का प्रयास करते हैं कि आज अलीनगर प्रखंड कार्यालय पे हमारी मुलाकात अविनाश जी से है और उनकी पूरी टीम के साथ हो रही है। क्या कुछ आप लोग आज कर रहे हैं प्रखंड कार्यालय के सामने, क्या है मेन?
देखिए, अलीनगर प्रखंड से हम लोग यहाँ के जनता को संदेश देना चाहते हैं, मिथिला के जनता को संदेश देना चाहते हैं कि अब हमें अपनी लड़ाइयाँ खुद लड़नी पड़ेगी, हक हुकूक की बात खुद करना पड़ेगा। हम जिस जनप्रतिनिधि को अपना वोट दे के सौंप देते हैं सत्ता की चाबी कि वो हमारे लिए कुछ करेगा, चाहे वो सांसद हो, विधायक हो या स्थानीय जनप्रतिनिधि हो, वो कुछ नहीं बोलने वाला है। यहाँ के नौजवान अगर एकजुट होंगे, यहाँ के नौजवान अगर ठान लेंगे तो जिस तरह एयरपोर्ट का निर्माण हुआ, जिस तरह एयरपोर्ट आज उड़ान योजना के अंतर्गत सबसे सफल एयरपोर्ट है, उसी तरह दरभंगा का जो एम्स है वो एक अच्छा अस्पताल बनकर तैयार होगा और सबसे सफल अस्पताल होगा अगर यहाँ का नौजवान ठान लेता है। यही संदेश देने के लिए आए।
रुकावट कहाँ है, आपको क्या लग रहा है कहाँ रुकावट है? राज्य सरकार जमीन देने में कोताही कर रही है या फिर केंद्र सरकार इसे बनाना नहीं चाह रही है?
देखिए, आप जब दक्षिण भारत को देखते हैं और उत्तर भारत को देखते हैं तो कंपैरिजन में आपको ये पता चलता है कि विकास का कोई भी काम होता है तो सत्ता पक्ष और विपक्ष एक साथ बैठ जाता है। मुझे ये बात समझ में नहीं आती है कि दरभंगा के सांसद राज्यपाल से जाके मिलते हैं, लेकिन दरभंगा के सांसद मुख्यमंत्री से नहीं मिलते हैं, दरभंगा के सांसद स्वास्थ्य मंत्री से नहीं मिलते हैं। तो यह राजनीति नहीं है तो ये क्या है? हर आम इंसान, हर नौजवान समझने की कोशिश कर रहा है और समझ रहा है कि एक राज्यपाल जिनके अंदर में सिर्फ यूनिवर्सिटी आता है, यूनिवर्सिटी के इर्द गिर्द कुछ भी नहीं आता है, उससे आप मिलके दरभंगा एम्स की क्या बात कर रहे हैं? या अगर आपकी मंत्री साहब से लड़ाई है, अगर आपकी सत्ता पक्ष से लड़ाई है, तो मैं तो ये भी सवाल पूछूंगा कि तेरह साल तक जब डबल इंजन की सरकार रही है इसी बिहार में, इसी सूबे में, तब आप क्या कर रहे थे? अभी तो आपकी केंद्र सरकार है, मंडाविया जी अभी आपके स्वास्थ्य मंत्री हैं, उन्होंने टेक्निकली अनफिट बताया है उस सोवन के लैंड को। आप राज्यपाल जा, जी को जाके कहते हैं कि दरभंगा में जहां एम्स बनाना है बना दो, तो आप जाके केंद्रीय मंत्री को क्यों नहीं कहते कि उस सोवन लैंड को जो आपने अनफिट बताया है उसको फिटनेस का सर्टिफिकेट दीजिए, क्योंकि साढ़े तीन सौ करोड़ रुपया बिहार सरकार देने को तैयार है वहां पे मिट्टी भराई के लिए।
ये आप क्यों नहीं जाके कहते? ये डबल राजनीति क्यों कर रहे हैं? मैं आपके माध्यम से उन्हें संदेश देने की कोशिश कर रहा हूं कि क्षेत्र के तमाम नौजवान जान रहे हैं कि जो राज्यपाल सिर्फ शिक्षा के लिए है, उसके पास आप जाके राजनीति करने का काम कर रहे हैं। आप स्वास्थ्य मंत्री से नहीं मिल रहे हैं, आप स्थानीय जनप्रतिनिधि, स्थानीय मंत्री से नहीं मिल रहे हैं, आप मुख्यमंत्री से टाइम लेके नहीं मिल रहे हैं। कौन सा ये प्रजातंत्र है जहां पे एक सांसद को मुख्यमंत्री टाइम नहीं देता है? कौन सा ये प्रजातंत्र है जहां पे एक सांसद को अपने पार्टी का स्वास्थ्य मंत्री टाइम नहीं देता है? तो कहीं ना कहीं हमें लगता है कि ये मूर्खतापूर्ण कदम जानबूझकर उठाया जा रहा है ताकि दरभंगा एम्स ना बने और यहाँ के लोगों को इसी तरह लटकाया जाए, भटकाया जाए।
आपको नहीं लग रहा है कि 2024 तक इसी पे राजनीति होगी?
देखिए, 2024 पे अगर इन लोगों ने विचार कर लिया है कि इसी पे राजनीति होगी, तो मिथिला स्टूडेंट यूनियन, मिथिलावादी पार्टी ने भी विचार कर लिया है कि गांव-गांव में हम जाके इनके जो दोहरे चरित्र हैं, इनके जो दो तरीके के चरित्र हैं, ये जो दो तरह की बात करते हैं, इसको हम गांव के जनता को जाके समझाने का काम करेंगे। हम बताने का काम करेंगे कि तेरह साल तक दो पार्टी सत्ता में रहती है, फिर सत्ता जब बदलता है, फिर दो नई पार्टी सत्ता में आती है, मुख्यमंत्री जी वही रहते हैं, सत्ताधारी पार्टी जो दिल्ली में है वही रहती है, लेकिन ये लोग एम्स क्यों नहीं बनवा पाते हैं? इसी समय में आओ जो पांच एम्स है, रायपुर में बन गया, देवघर में बन गया, बंगाल में बन गया, वो बन जाता है तो दरभंगा में क्यों नहीं बन पाता है? हम पूरे जाके, हम अपने जितने भी साथी हैं उनके साथ गांव-गांव में जाके नौजवानों में, लोगों में इन जात के बताएंगे कि ये जो राजनीति चल रही है, ये राजनीति आपके लिए ठीक नहीं है। अब आपको अपनी हक हुकूक की राजनीति खुद करना होगा, खुद लड़ाई लड़नी होगी और इन सारे लोगों को सत्ता से उखाड़ फेंकना होगा।
अच्छी बात है, आप एम्स की लड़ाई लड़िए, लड़ते रहिए, लेकिन मिथिला का हब डीएमसीएच है। अभी हाल ही के दिनों में खबर भी चली है, हल्की बूंदाबूंदी होती है तो वहाँ जो है नाव जैसी स्थिति हो जाती है। इस पे क्या करना चाहिए? अब तक आप एम्स की बात कर रहे हैं, डीएमसीएच आपका सुचारू रूप से नहीं चल रहा है।
देखिए, पिछले पांच सालों में हम लोगों ने पचास बार डीएमसीएच के मुद्दा पे धरना दिया है, पचासियों बार धरना दिया है। कई बार उसका नाला साफ होता है, कई बार नाला जो जाम हो जाता है, कई बार विभिन्न मुद्दे जो होते हैं उसको लेके, कई बार ब्लड बैंक को लेके, कई बार अस्पताल में जो निरीक्षण होता है वो नहीं होता है उसको लेके, कई बार इलाज नहीं होता है मरीजों को उसके लेके तीन चार बार हम लोगों का कन्फ्रंटेशन भी हुआ, हम लोगों की लड़ाइयाँ भी हो गई, कभी डॉक्टर से हो गया, कभी अस्पताल के एम्प्लाई से हो गया। मैं यहाँ सवाल आपसे कर रहा हूं कि हमारे जो विधायक जो बीस साल से वहां बैठे हुए हैं वो क्या कर रहे हैं? हमारे जो सांसद जो एक ही पार्टी के लगातार तीन बार से बन रहे हैं वो क्या कर रहे हैं? हमारे मुख्यमंत्री जी का क्या कर रहे हैं? हमारे जो अभी जो तेजस्वी यादव हेल्थ मिनिस्टर हैं उन्हें क्या दिखाई नहीं देता, वो क्या कर रहे हैं? उनसे ये सवाल क्यों नहीं पूछा जाता? हम लोग तो सत्ता में नहीं है, फिर भी लड़ झगड़ के कितनी बार व्यवस्थाओं को दुरुस्त करने का काम करते हैं। आप अगर उनसे एक बार मजबूती से सवाल पूछिएगा तो हमें लगता है कि हमारा डीएमसीएच भी अच्छा बन सकता है।
हम्म।
दरभंगा जाम से कब तक निजात मिलेगा, क्या लग रहा है? सांसद महोदय लगातार जो है हमेशा कहते हैं कि यहाँ वो पुलिया बनेगा, वहाँ वो बनना है, लेकिन बनता कुछ नहीं है। जाम की समस्या लगातार बनी रहती है। अब तो चुनाव भी नज़दीक आ गया है।
देखिए, वर्तमान की जो सत्ता है, वर्तमान में जो भी लोग राज्य में बैठे हुए हैं या केंद्र में बैठे हुए हैं, कोई भी पार्टी हो, भारतीय जनता पार्टी हो, राष्ट्रीय जनता दल हो, जनता दल यूनाइटेड हो, कोई भी पार्टी हो, इनसे अगर आप ये एक्सपेक्टेशन रखते हैं, ये उम्मीद रखते हैं कि दरभंगा को जाम से मुक्ति करेगा, तो मुझे नहीं लगता कि अगला पंद्रह साल बाद भी ये लोग सोचेंगे। थोड़ा देर के लिए ये जितने भी नौजवान ये पटना होके देखा है, पटना में पिछले पंद्रह सालों में तीस फ्लाईओवर बना है। एक एक फ्लाईओवर का कीमत पाँच पाँच सौ करोड़ है, तीन तीन सौ करोड़ है, दो दो सौ करोड़ रुपया है। इनके पास दरभंगा में पैसा खर्चा करने के लिए नहीं है क्या? दरभंगा मिथिला की राजधानी है, ये किसे नहीं पता है? पटना राजधानी नहीं था अंग्रेजों के समय में, लेकिन दरभंगा राजधानी मिथिला का था। यहाँ पर अपना राज किला था, यहाँ पर अपना राजा था, यहाँ पर अपना जमींदारी का शासन था, वो कम से कम पटना में तो नहीं था। ये बात यहाँ के जनता को समझना पड़ेगा। दरभंगा को राजधानी के तौर पर विकसित करने के लिए हवा वाली बात नहीं चलेगी। पिछले पांच सालों से लगातार इन्हीं सांसद, इन्हीं विधायक के मुंह से हम सुनते आए हैं कि दरभंगा में पांच फ्लाईओवर बनेगा, छह फ्लाईओवर बनेगा, सात फ्लाईओवर बनेगा, लेकिन एक भी फ्लाईओवर नहीं बनता है। और मुख्यमंत्री जी पटना में चलते हैं और थोड़ा दूर चलते हैं कि चिड़ैया टावर पुल के इर्द गिर्द में, और बोलते हैं यहाँ पे चार सौ करोड़ रुपया ले लो, एक फ्लाईओवर बना दो। पटना म्यूजियम अभी बना है, नई म्यूजियम से पुरानी म्यूजियम के बीच में अंडरग्राउंड बस एक किलोमीटर का एक टनल बनने जा रहा है 600 करोड़ रुपया का। अगर 600 करोड़ रुपया दरभंगा पे खर्चा कर दिया जाए, पूरा दरभंगा चकाचक हो जाएगा, कम से कम दस हजार रोजगार पैदा हो जाएगा। ये ये लोग नहीं समझ पा रहे हैं और यही इन लोगों को समझाना है कि अगर ये नौजवान ठान लें कि अपनी हक और हुकूक की लड़ाई खुद करनी होगी, तो आज न कल दरभंगा भी चमाचम हो सकता है।
आपको लग रहा है राज्य सरकार और केंद्र सरकार दोनों मिथिला के साथ जो है खिलवाड़ कर रही है?
देखिए, राज्य सरकार और केंद्र सरकार पिछले तेरह सालों से किस पार्टी का सत्ता था? डबल इंजन की सरकार थी। आज किस पार्टी का सत्ता है? कम से कम केंद्र में तो एक उस पार्टी का सत्ता है ही। उससे पंद्रह साल किस पार्टी का बिहार में सत्ता था? राष्ट्रीय जनता दल का सत्ता था। आप पिछले तीस सालों का इतिहास उठा के देखिए, तीस साल में दरभंगा में क्या हुआ, मुजफ्फरपुर में क्या हुआ, सीतामढ़ी में क्या हुआ, शिवहर में क्या हुआ, सहरसा में क्या हुआ, कुछ भी आपको नहीं दिखेगा। एक ऐसा रोजगार धंधा नहीं दिखेगा जिसमें दो सौ आदमियों को रोजगार मिलता हो, जिसमें सौ आदमियों को ही रोजगार मिलता हो, एक भी ऐसा रोजगार धंधा नहीं दिखेगा। तो मैं इस सरकार से क्या एक्सपेक्टेशन करूं, मैं इस सरकार से क्या उम्मीद करूं? हम तो कहते हैं कि अगर हम लोगों ने लड़ाइयां नहीं लड़ी होती, आज दरभंगा एयरपोर्ट भी दो साल तीन साल बाद बनता रहता। लेकिन आज दरभंगा एयरपोर्ट उड़ान योजना के अंतर्गत पूरे देश में सबसे ज्यादा कमाई करने वाला एयरपोर्ट है, ये कौन नहीं जानता है। यहां पर रोज विमान बंद हो जाता है, ये कौन नहीं जानता है। मैं तो कहता हूं कि यहां पे दरभंगा से देश के तमाम कोने के लिए विमान दे दो, एक भी विमान में 90 परसेंट से कम ऑक्यूपेंसी नहीं आएगा, ये सारे विशेषज्ञ कहते हैं। लेकिन जानबूझ के पटना एयरपोर्ट को आगे करने के लिए, पटना शहर को आगे करने के लिए जानबूझ के हम लोगों को पीछे किया जा रहा है। इसी कुचक्र के खिलाफ हम लोग ये लड़ाई लड़ रहे हैं, ये संघर्ष कर रहे हैं, ये आंदोलन कर रहे हैं।
कैसे, कैसे जागरूक कर पाएंगे आप? आप अभी जागरूक कर रहे हैं, अभी हवा चलेगी हिंदू मुस्लिम, मंदिर मस्जिद, फिर उसी में सभी जितने युवा हैं सब उलझ के रह जाएंगे, फिर कैसे आप जो है सो जागरूक करेंगे?
देखिए, पिछले पाँच सालों का हमारा अनुभव है, हमने विभिन्न जगह चुनाव भी लड़ा। पिछला जो ग्राम सभा का ग्राम स्तर का जो चुनाव हुआ था उसमें हम दस जिला पार्षद सीट से लड़े हैं। हमारे अपने कार्यकर्ता तीन चार जीते, दो तीन समर्थित जीते और पांच जो हारे हैं वो बस कुछ कुछ वोट से हारे हैं, सब सेकंड हुए हैं। तो आप ये बेनीपुर का चुनाव देख लीजिए, हम लोगों ने वहाँ का नगर परिषद में चुनाव लड़ा, हम सेकंड हुए हैं। हम अभी बहेरी में लड़े हैं, वहाँ सेकंड हुए हैं। तो आप जो ये कहते हैं कि हिंदू मुस्लिम का हवा बहेगा, जाति का हवा बहेगा, वर्ग का हवा बहेगा, हमने हर हवाओं को तोड़ा है, हमने हर हवाओं को झेला है। और ये जो सत्ता का जो रुख है, सत्ता का जो चरित्र है, ये जब इन लोगों के बीच में साफ हो जाता है तब हमें लगता है कि कोई भी चीज आ जाए, कुछ भी आ जाए, चाहे जाति आ जाए, धर्म आ जाए, वर्ग आ जाए, इलाका आ जाए, मोहल्ला आ जाए, चाहे स्थानीय लोग क्यों नहीं आ जाए, मिथिलावाद का झंडा आगामी आने वाले भविष्य में बहुत बुलंदी से आगे बढ़ेगा और ये इस झंडा के तहत हम लोग मिथिला का विकास करेंगे।
चल चलते चलते अविनाश जी 2024 की तैयारी कर रहे हैं।
जी हाँ, हम लोग हर गांव में जा रहे हैं, गांव स्तर पे काम कर रहे हैं। प्रत्येक गांव में अब बूथ पर में दो सौ पंचायत को लेके हम लोग बूथ पर में काम कर रहे हैं। प्रत्येक बूथ पर में प्रभारी नियुक्ति हमारा अंतिम दौर में है। उसके बाद फिर हम लोग एक भव्य कार्यक्रम दरभंगा शहर में करेंगे और वहां पे बाकायदा सारे प्रेस के साथियों के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस करके हम बाकायदा बताएंगे कि हम किस रणनीति के तहत दरभंगा के जनता के पास जाएंगे और लोकसभा में वोट मांगने का काम करेंगे।
अविनाश जी, हम तब से गुमराह हो रहे हैं, बेवजह आप जो है एम्स का, एम्स की मांग कर रहे हैं। एम्स तो बन गया दरभंगा में।
देखिए, प्रधानमंत्री जी ने कहा, अब कई बार आप लोग रिसर्च पेपर भी पढ़ते हैं कि झूठ का रिकॉर्ड बनते जा रहा है। मैं इन सब बातों पे नहीं जाऊंगा, लेकिन एक बात मैं सवाल एक दरभंगा वासी होने के नाते, एक मिथिलावासी होने के नाते जरूर करूंगा कि प्रधानमंत्री जी को आंखें खोल के देखना चाहिए कि इस दरभंगा का बस अपना रकबा है दो करोड़ लोगों का, इर्द गिर्द का दो तीन जिला का जो पुराना दरभंगा जिला है वो दो करोड़ लोगों का है, वहाँ पर एक एम्स क्यों नहीं बनता है? और एम्स नहीं बनता है तो उसके जिम्मेवार कौन है? अगर उसके जिम्मेवार आपके नेता है जो गलत फीडबैक आपको देते हैं तो उन नेताओं पे क्या कार्रवाई करती है? ये क्षेत्र के तमाम जनता, क्षेत्र के तमाम नौजवान आपके तरफ आंख उठा के देख रहे हैं। आप एक बार निर्णय जरूर लीजिए, अगर, अगर आपको गलत रिपोर्टिंग किया गया है तो उन पर कार्रवाई कीजिए और दरभंगा एम्स को जल्द से जल्द बनाने का।
ये थे हमारे बीच अविनाश भारद्वाज, मिथिलावादी पार्टी या यूं कहे तो मिथिला स्टूडेंट यूनियन, दोनों के संस्थापक हैं, संस्थापक सदस्य भी यहाँ साथ में हैं। प्रभाकर झा भी हमारे बीच मौजूद हैं। क्या कहेंगे प्रभाकर जी, आज जो है एम्स को लेकर के आप लोग मांग कर रहे हैं कि दरभंगा में एम्स बनना चाहिए, दरभंगा में एम्स तो बन गया।
देखिए, मोदी जी के डायरी पे एम्स बन चुका है दरभंगा, दिल्ली से दरभंगा तक, क्योंकि उनका एक ही को कहावत है, ना खाता है ना वही है, मैंने जो बोल दिया वही सही है। तो हम कहेंगे कि बनाइए एम्स, अगर एम्स नहीं बनाइएगा तो आप अभी हमें भटका लटका रहे हैं, लेकिन ऐसा ना हो कि आपके सांसद जो, जिसको आप यहाँ पे टिकट दीजिएगा उसको लटकाने और भटकाने का काम यहाँ का मिथिला का वासी, मिथिला का हर एक नागरिक, मिथिला का हर एक युवा, मिथिला का एक माँ बहन जो भी है सभी मिलकर के आपको कहीं ना आपके संसद को अटका दे और भटका दे और बीच रास्ते में ही लटका दे।
ये हैं प्रभाकर जी, किसी भी स्क्रिप्ट को अपने हिसाब से पढ़ते हैं, अपने हिसाब से बोल लेते हैं। अभी इन्होंने कहा है कि ऐसा ना हो कि बीच में अटका दे और लटका दे। वैसे अविनाश जी ने कहा है कि अब जात पात की राजनीति नहीं चलेगी, युवाओं को जागरूक करने की मुहिम लगभग यहां से छेड़ दी गई है और आगामी दिनों में जिला मुख्यालय से अनिश्चितकालीन धरना प्रदर्शन करेंगे, जब तक के तब तक राज्य और केंद्र सरकार इनकी बातों को, इनकी मांगों को पूरा न कर ले।